हेलो एवरीवन, आज हम जो आपके साथ पढ़ने जा रहे हैं वो है चैप्टर हमारा पीजीबीपी, मतलब profit and gain of business. मतलब अगर आप कोई व्यापार करते हैं तो उस व्यापार से होने वाला प्रॉफिट, या फिर कोई प्रोफेशन करते हैं एज एन डॉक्टर हैं, सीए हैं, लॉयर है, तो उस प्रोफेशन से होने वाले प्रॉफिट को कहाँ टैक्सेबल करते हैं सर? वो टैक्सेबल करते हैं पीजीबीपी हेड में। Same as salaried employ salary में टैक्सेबल होता है। हाउस प्रॉपर्टी की rental income house property act में जाती है। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज अगर किसी बाकी के चार हेड में नहीं जा रहा है तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में जा रहा है। कैपिटल असेट से इनकम कैपिटल गेन में जाती है। बट सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन, और सच में ये थोड़ी सी हार्ड पड़ती है बच्चों को, जो थोड़ी सी हार्ड पड़ती है वो सेक्शन है, वो चैप्टर है आपका profit and gain from business and profession, but आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते because it's a most important most important chapter of your curriculum. Sir इसमें क्या हम करेंगे कि जो भी इंसान व्यापार करता है ना, या कोई प्रोफेशन करता है, कोई पेशा करता है, उसके इनकम पे, उससे होने वाली बिजनेस से होने वाली इनकम पे टैक्स कैसे लगता है, इसके प्रोविजंस को हम इस सेक्शन में, इस चैप्टर में पढ़ते हैं। ये सेक्शन स्टार्ट ही होती है हमारी सेक्शन नंबर 28 से, इसको भी हम पढ़ेंगे। बट इसके लिए हम कोशिश करेंगे कि हर एक क्लास 40 मिनट्स तक के अराउंड की हो, 40 मिनट से लेके 1 hour, max to max 60 minutes की हम क्लासेस बनाएंगे कि इससे ऊपर आपको कुछ झेलना ही ना पड़े, परेशान ही ना होना पड़े। एक घंटा पड़े या 40 मिनट, सोचो इससे कम क्या हो सकता है बाबू, 40 मिनट पड़े और निकल लिए, आपको चीजें आपके दिमाग में वो बैठ जाएंगी। क्लियर? Yes sir, clear. आइए हम आपको अब ये एक शीट पे लेके आते हैं। ब्लैंक शीट है सर, ये क्या है? ये एक ब्लैंक शीट है। चलो सर ब्लैंक शीट है, बट आप बताना क्या चाहते हो। देखिए अगर कोई भी इंसान है जो बिजनेस कर रहा है, कोई भी इंसान आप ले लीजिए ना, कोई भी इंसान है जो बिजनेस कर रहा है, बिजनेस करता है, ठीक है, कोई भी इंसान है जो बिजनेस करता है या कोई प्रोफेशन करता है, ठीक है सर, बिजनेस और प्रोफेशन करने वाले आदमी के कुछ एक्सपेंसेस भी तो होते हैं सर, कुछ एक्सपेंसेस भी उसको लग रहे होंगे। एज लाइक एक्सपेंस कर रहे हैं, कोई भी एक्सपेंस इनका समझ लीजिए सर, जब ये बिजनेस और प्रोफेशन, एक सेकेंड क्या हो रहा है, ठीक है ब्लू इंक चल रहा है, रेड इंक। हाँ, बिजनेस एंड प्रोफेशन में कुछ एक्सपेंसेस होते हैं, कुछ एक्सपेंसेस तो आप तुरंत चेक कर लेते हैं। एज लाइक सर कौन सा एक्सपेंसेस जो हम तुरंत चेक कर लेते हैं, आपको दिख रहा है कि अरे इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा तो हमारा इतना हुआ था क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का बिल आया, आपने देख लिया कि सर हम ऑडिट रिपोर्ट प्रिंट कर रहे थे, पेपर का खर्चा इतना हो गया, 2000 रुपए सर हमारे पेपर में खर्चा हो गए। मेरे एम्प्लॉयज की सैलरी यार सर आपको दिख रही होगी, एम्प्लॉयज को पेमेंट इतना किया तो एम्प्लॉय के सैलरी के खर्चे इतने हो गए। बट बिजनेस और प्रोफेशन में काम करने वाले आदमी के पास कुछ असेट्स भी तो होती हैं सर, सर असेट्स भी तो होती हैं, ये असेट्स के खर्चे को कैसे कैलकुलेट करें सर? असेट्स होती है मतलब क्या है सर, आप असेट्स से आप कहना क्या चाहते हैं? मतलब क्या आपको नहीं लगता इस इंसान के पास एक कंप्यूटर भी है, इस इंसान के पास सर कोई कंप्यूटर पड़ा है, प्रिंटर पड़ा है, लेट से कोई मशीनरी पड़ी है, ये इंसान प्रिंटिंग का काम करता है तो प्रिंटिंग मशीनरी पड़ी है, ये मोबाइल फोन के थ्रू सबसे बात करता है, या फिर मेरा ये टैबलेट जिसके थ्रू हम बता बना रहे हैं ये भी तो मेरे लिए एक बिजनेस असेट है, या फिर इसकी जो खुद की घर की बिल्डिंग है, जो इसकी ऑफिस बिल्डिंग है, वो सारी क्या इसकी बिजनेस असेट नहीं है? सर बिजनेस असेट है। और क्या इन computer, printer, machinery, mobile phone या बिल्डिंग्स के बिना व्यापार हो सकता है क्या सर? क्या सर ये जो चीजें हैं क्या ये मेरे बिजनेस के लिए उपयोगी नहीं है? ये मेरे बिजनेस को काम पे नहीं करा रही है, मेरे बिजनेस से काम नहीं करवा रही है? सर बिल्कुल सर, अगर आपके पास लैपटॉप ना हो तो आप अपने सीए का वर्क ही ना कर पाए, तो आपके लिए लैपटॉप या कंप्यूटर बहुत ज्यादा कंपलसरी हो जाता है। यस सर। सर बात होती है ये सेल, इलेक्ट्रिसिटी, पेपर, एम्प्लॉय की सैलरी, ये सब खर्चे तो दिखते थे, बट ये ये भी तो खर्चे हो तो रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए देखो, अगर आपने किसी इंसान की आईटीआर भरी, इनकम टैक्स रिटर्न भरा, ठीक है, आपने अपने लैपटॉप का यूज करके इनकम टैक्स रिटर्न भरा, लैपटॉप की कीमत थी थर्टी थाउजेंड रुपीज, तो अब आईटीआर में ये लैपटॉप भी तो यूज हुआ। अब आईटीआर भरने के खर्चे में आप क्या करोगे? लैपटॉप की कॉस्ट पूरी पूरी एक लैपटॉप के ऊपर थर्टी थाउजेंड दिखा दोगे क्या सर? ये तो पॉसिबल भी नहीं है, ऐसा होना भी नहीं चाहिए, बिकॉज ये सिस्टम ही फिर गलत हो जाएगा। सर अब क्या करें? मतलब मेरे फिक्स्ड असेट के खर्चे तो हो रहे हैं, ये भी दिख गया कि सर ये फिक्स्ड असेट जो हैं, ये फिक्स्ड असेट्स के खर्चे तो हो रहे हैं, और फिक्स्ड असेट्स के जो खर्चे हैं वो काफी सब्सटेंशियल अमाउंट में हो रहे हैं, सब्सटेंशियल अमाउंट में भी और नेचर में भी हो रहे हैं। बट इस खर्चे को हम बुक कैसे करें, इस खर्चे को हम चार्ज टू पी एंड एल कैसे करें, चार्ज टू पी एंड एल कैसे करें, कैसे करें, इसके लिए हमको एक तरीका बताया गया, और वो तरीका बताया sir income tax act, income tax act 1961 ने एक तरीका बताया कि जो आपके फिक्स्ड असेट्स है ना, इसको आप खर्चा डायरेक्टली, तो जैसे लैपटॉप मेरा मैंने बोला फोर्टी थाउजेंड रुपीज का था लेट से, या थर्टी थाउजेंड का था, तो पूरा खर्चा तो हम एक साथ बुक नहीं कर सकते। इसका इन्होंने एक तरीका निकाला और बोला कि सिस्टमैटिक, सिस्टमैटिक अमाउंट को, सिस्टमैटिक एक्सपेंस को आप चार्ज कर सकते हैं, और इस सिस्टमैटिक एक्सपेंस को बुक करने का या चार्ज करने का तरीका बताया गया, जिसका नाम दिया गया डेप्रिसिएशन। क्या दिया गया नाम? डेप्रिसिएशन। और बाबू डेप्रिसिएशन छोटा वर्ड मत समझ लीजिएगा, डेप्रिसिएशन की सेक्शन है सेक्शन नंबर 32, और ये सेक्शन बहुत लंबी चलेगी और बहुत कुछ आपको बताती जाएगी, ठीक है। मतलब सर जो भी मेरे फिक्स्ड असेट्स हैं, ये जितने भी फिक्स्ड असेट्स हैं मेरे कंप्यूटर, प्रिंटर, मशीनरी, ये मेरे बिजनेस में क्या हुए हैं, मेरे बिजनेस में यूटिलाइज हुए हैं, यूटिलाइज हुए हैं, कहीं ना कहीं इनका काम पड़ा है, इनका यूटिलाइजेशन करके हमने प्रॉफिट जनरेट किया, तो उस प्रॉफिट में से हमने डायरेक्ट खर्चे, सैलरी वगैरह, सैलरी के खर्चे हुए, इलेक्ट्रिसिटी के बिल हुए, पेपर के खर्चे को डायरेक्ट हम डाल देते हैं पी एंड एल से, सर डायरेक्ट डाल देते हैं पी एंड एल से। लेकिन ये जो मेरी असेट्स है, ये जो मेरी सर असेट्स है, ये भी तो मेरी यूटिलाइज हुई है असेट, तो इन एसेट्स का जो यूटिलाइजेशन हुआ इसको पी एंड एल में कैसे डालें, तो इसके लिए सिस्टमैटिक एक्सपेंस की बुकिंग बताई गई डेप्रिसिएशन एज पर सेक्शन 52। चलिए सर यहां तक की बात समझ में आ गई। अब क्या सर, सर ये डेप्रिसिएशन बुक कैसे करते हैं? देखो देखो बच्चा यहाँ पे हुआ क्या है, चलो एसेट्स पहले आप समझिए आपकी असेट्स कितने टाइप की हो सकती हैं। तो जो अगर आपकी असेट्स हैं तो देखिए असेट्स यहाँ पे दो टाइप की हो सकती हैं। एक आपकी होती है टेंजिबल असेट्स, बहुत पहले से आप जानते होंगे, और एक होती है इनटेंजिबल असेट्स, ठीक है। एक होती है टेंजिबल असेट्स, एक होती है intangible assets. Sir intangible asset वही पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क वगैरह, patent, copyright, trademark and all that, ये जो आपने पढ़ा हुआ है गुडविल, ये सारी आती है आपकी इनटेंजिबल असेट्स में। लाइसेंसेस, लाइसेंसिंग वगैरह, ये आपके आगे इनटेंजिबल असेट में। सर इनटेंजिबल असेट का इन्होंने डेप्रिसिएशन रेट बता दिया कि 25% ऑफ कॉस्ट, 25% ऑफ कॉस्ट आपकी जो भी खर्चे हैं, 100 करोड़ के अगर आपने कोई पेटेंट खरीदा तो उसका 25% पर एनम, पर एनम साल में 25% आप डेप्रिसिएशन क्लेम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जाते हैं आपको कि सेल्फ जनरेटेड, सेल्फ जनरेटेड गुडविल पे कोई भी डेप्रिसिएशन नहीं लगता है। No depreciation on self generated goodwill. As like के लिए अगर हम आपको बताएं तो एज समझिए कि टाटा सन्स है यहाँ पे, ठीक है। अब टाटा सन्स भैया इनकी जो गुडविल है ना, बहुत ज्यादा गुडविल है। टाटा सन्स के लेट से गुडविल 12,000 करोड़ रुपए की इनके सिर्फ गुडविल ही है, लेकिन ये टाटा ने खुद कमाई है, किसी से परचेज नहीं की है। तो अब, अब 12,000 करोड़ का 25% थोड़ी जाएंगे देने के लिए डेप्रिसिएशन। इसलिए सेल्फ जनरेटेड गुडविल की ही आप डेप्रिसिएशन क्लेम करते हैं। अगर टाटा ने जैगुआर लैंड रोवर कंपनी को 50 करोड़ रुपए दिए होते, 500 करोड़ रुपए दिए होते for the purpose of goodwill, तो इस 500 करोड़ पे 25% ये डेप्रिसिएशन लेते, बिकॉज ये जो, ये जो 500 करोड़ रुपए हैं, इससे जो गुडविल की ना, ये एक्वायर्ड गुडविल है या परचेज्ड गुडविल है। परचेज्ड गुडविल पे डेप्रिसिएशन क्लेम कर सकते हैं, बट सेल्फ जनरेटेड, ये सेल्फ जनरेटेड गुडविल पे कोई भी डेप्रिसिएशन नहीं मिलता है। सर दूसरा असेट आपने बताया, आपने बताया एक तो होगा इनटेंजिबल असेट, दूसरा होगा tangible asset. Sir tangible asset वही हो गए जो आपने आज तक पढ़े हैं कि जो चीज छुई देखी जा सकती है, as like building, as like sir building आपकी टेंजिबल असेट्स में आती है, या फिर सर आप कह लीजिए तो फर्नीचर हो गए आपके, फर्नीचर भी आपके टेंजिबल असेट्स में आते हैं, या फिर सर अगर आप कहें तो प्लांट एंड मशीनरी, आप देखिए प्लांट एंड मशीनरी भी आपकी टेंजिबल असेट्स में आती है। अब सर ये जो प्लांट एंड मशीनरी है इसमें भी डिफरेंट काइंड्स के प्लांट एंड मशीनरी आते हैं। हैं सर डिफरेंट काइंड्स के प्लांट एंड मशीनरी? जी हाँ, हमारे प्लांट एंड मशीनरी में बताया है कि कोई प्लांट एंड मशीनरी हो सकता है कि पाँच पंद्रह परसेंट टैक्स स्लैब वाली है, किसी plant and machinery as like computers and peripherals को भी प्लांट एंड मशीनरी में ही बताया गया, बट उसको 40% के लिए किया गया है टैक्स डेप्रिसिएशन रेट। इसी तरीके से जो बुक ऑफ एनुअल पब्लिकेशन या फिर चलिए आपके जो टैक्स की बुक्स होती है ना, इसको वो 40% डेप्रिसिएशन रेट में क्लासिफाइड किया गया है। अच्छा सर, फर्नीचर को बोला गया कि भाई फर्नीचर पे फ्लैट, फर्नीचर एंड फिटिंग पे टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन रेट लगेगा। उसी तरीके से बिल्डिंग को भी क्लासिफाइड किया गया है। इन्होंने बिल्डिंग पे बोला कि भैया देखो बिल्डिंग में कुछ बिल्डिंग ना टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन वाली होती हैं। सर टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन की तो हमने कोई आज तक बिल्डिंग ही नहीं देखी। सर आपने देखी है, पता है जब कोई रोड्स बन रही होती है ना, रोड बन रही होती है, देखो देखो यहाँ पे एक रोड बन रही है, तो रोड के किनारे लेबर्स रहने के लिए एक टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन का एक शेड बना के उसके बाद इसी के अंदर काम कर रहे होते हैं। या फिर कोई बहुत बड़ा प्लांट है, वहां पे कुछ बड़ा कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो लोग टेम्परेरी शेड बना के सीमेंट को रख रहे होते हैं। तो ये जो टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन किया जाता है ना, इसका डेप्रिसिएशन रेट बोल दिया गया फोर्टी परसेंट है। क्या बोला गया? फोर्टी परसेंट है। क्या बोला गया? बोलो बोलो मेरे साथ, फोर्टी परसेंट इसको बोला गया, इनका डेप्रिसिएशन रेट फोर्टी परसेंट है। क्लियर? Yes sir clear. उसके बाद सर बिल्डिंग में सर आप अपने घर में भी कहोगे सर हम भी अपने घर में रहते हैं, मेरा रेसिडेंशियल हाउस जो है वो मेरी बिल्डिंग है, तो क्या हमको डेप्रिसिएशन मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अभी हमने बताया बाबू आपको ये डेप्रिसिएशन क्यों दे रहा है, ये असेट्स पे दे रहा है। कौन सी वाली असेट्स पे दे रहे हैं? जिस असेट्स के थ्रू आप बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस असेट्स पे दे रहे हैं, क्योंकि आपके व्यापार का खर्चा है। आप घर में रहते हो, आप घर में रहते हो तो वो आप घर में रहना आपका बिजनेस थोड़ी है, तो वहां पे आपको कोई डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। लेकिन सर कुछ बिल्डिंग्स जो कि बिजनेस में होती है वो भी फॉर द यूज होती है, for the purpose of residence. Sir residence के लिए यूज होती है, ऐसे कैसे सर? सर ऐसे कैसे सर, रेसिडेंस के लिए कैसे यूज होती है? देखिए आपने देखा जैसे मान लीजिए कोई सीमेंट फैक्ट्री है, बहुत बड़ी प्लांट होती है सीमेंट फैक्ट्री के, आपको पता होगा सीमेंट फैक्ट्री में जो लेबर्स होते हैं ना, वो लेबर फैक्ट्री में ही कई बार रह रहे होते हैं, या फिर जो सुपरवाइजर होता है, या ऑटोमोबाइल सेक्टर देखिए मारुति का, इन सभी के सुपरवाइजर फैक्ट्री में ही रह रहे होते हैं, इनका घर होता है यहाँ पे फैक्ट्री में, इनकी चार पांच फ्लैट्स बने होते हैं, फ्लैट्स में ही रह रहे होते हैं। ठीक ठीक है सर। लेबर जो है एक लेबर कॉलोनी बनी होती है, उसमें मान लो सौ दो सौ घर है, उसी में रह रहे होते हैं। तो ये लेबर जिसमें रह रहे हैं या सुपरवाइजर जिसमें रह रहे हैं, ये रेसिडेंस के लिए यूज तो हो रहा है, बट ये for the purpose of business है, ये रेसिडेंस के लिए यूज तो हो रहा है, for the purpose of business है। किसके लिए? पर्पस के लिए, बिजनेस पर्पस के लिए यूज हो रहा है। तो ऐसे रेसिडेंशियल एकोमोडेशन पे, ऐसे रेसिडेंशियल बिल्डिंग पे जो बिजनेस पर्पस के लिए यूज हो रहा है, उस पर पांच परसेंट का डेप्रिसिएशन मिलता है, और अदर किसी भी बिल्डिंग पे टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन मिलता है। अदर बिल्डिंग में जैसे आपकी जो फैक्ट्री की बिल्डिंग है, आपका जो ऑफिस हो जाएगा वो, और टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन वाले पे चालीस परसेंट का डेप्रिसिएशन मिलता है। यहां तक की बात अभी तक आपको समझ में आई कि नहीं आई? ये सीधे सीधे हमने आपको यहाँ से बिजनेस एसेट से बताना शुरू किया था और अभी हम आपको बस असेट्स तक के बारे में बताए हैं, बट अभी भी डेप्रिसिएशन की कहानी खत्म नहीं हुई। सर कैसे खत्म नहीं हुई, आओ फिर से आपको समझाते हैं। ये डेप्रिसिएशन की कहानी इतनी छोटी है ही नहीं बाबू, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है डेप्रिसिएशन। अभी तक आपने क्या देखा सर, डेप्रिसिएशन ऑन विच, किस पे लगता है सर? तो आपको पता चल गया सर कि डेप्रिसिएशन जो है ना हम असेट्स पे लगा रहे हैं। आपको ये चीज तो पता चल गई सर कि डेप्रिसिएशन हम किस पे लगा रहे हैं, एसेट्स पे लगा रहे हैं। उसके बाद सर आपने देखा सर लगा कैश रेट, किस रेट से डेप्रिसिएशन लगेगा, तो आपने देखा कहीं पांच से लग रहा है, कहीं पंद्रह से लग रहा है, कहीं चालीस से लग रहा है, कहीं पच्चीस से लग रहा है। बट सर अब हाउ भी तो पूछिए सर, कैसे लगाएंगे डेप्रिसिएशन, हम डेप्रिसिएशन लगाएंगे कैसे? मतलब डेप्रिसिएशन एक बिजनेसमैन को मिलता कैसे है, डेप्रिसिएशन का क्लेम मिलता कैसे है। तो आपने अकाउंट्स में तो देख ही लिया होगा कि यहाँ पे जब आपका अकाउंट्स बनता है तो to depreciation P and L account में डेबिट किया जाता है, टू डेप्रिसिएशन यहाँ जाता है, ये तो आपको पता है। बट सर इसका लॉजिक क्या होता है, इसके लॉजिक को आइए समझाते हैं आपको। पहली बात आपको एक वर्ड याद रखना है, सेम नेचर, सेम नेचर की असेट प्लस सेम रेट से डेप्रिसिएशन होना चाहिए। Same nature plus same rate से डेप्रिसिएशन होना चाहिए। मतलब, मतलब मान लीजिए ये एक असेट्स का प्रोफार्मा है, ठीक है, यहाँ पे असेट्स जा रही हैं, एज लाइक ये बिल्डिंग है, बिल्डिंग के बाद सर एक दूसरी असेट्स है जो प्लांट एंड मशीनरी है, सर तीसरी कोई असेट आती है सर वो कंप्यूटर्स है, सर चौथी कोई असेट आती है सर वो बिल्डिंग है अगेन, और सर फिर पांचवी कोई असेट है जिसमें क्या है, ये फैक्ट्री में फिर अगेन प्लांट एंड मशीनरी है, ठीक, फैक्ट्री की मेरी प्लांट एंड मशीनरी है, क्लियर क्लियर सर। या सर ये मेरे फैक्ट्री की बिल्डिंग है, ले लो, फैक्ट्री की बिल्डिंग है, मेरी खुद की फैक्ट्री की बिल्डिंग है, चलो ठीक है सर, एक सेकंड, फैक्ट्री की बिल्डिंग भी नहीं लेते, पांचवी असेट लेनी है ना सर। पांचवी असेट मान लीजिए सर ये मेरा फर्नीचर है, क्या है, फर्नीचर सर, फर्नीचर है सर। बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन रेट आपने बताई मेरी फैक्ट्री की बिल्डिंग है तो सर बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन रेट टेन परसेंट होता है, प्लांट एंड मशीनरी का यूजुअली पंद्रह परसेंट होता है, कंप्यूटर्स का सर फोर्टी परसेंट होता है। बिल्डिंग का सर ये वाली बिल्डिंग मान लीजिए जो बिल्डिंग मेरी रेसिडेंशियल, मेरा एम्प्लॉय सुपरवाइजर रहता है पांच परसेंट, और ये मेरा फर्नीचर है टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन रेट। सर यहाँ पे जो भी डेप्रिसिएशन मिलता है ये ब्लॉक वाइज मिलता है, ब्लॉक वाइज मिलता है, मतलब sir block wise, block wise बोले तो सेम नेचर, मैंने क्या लिखा, same nature same rate. Building के नेचर का ये है ना, तो फैक्ट्री बिल्डिंग दस परसेंट वाली जितनी होगी वो सब एक ब्लॉक बन जाएगी, उस पर डेप्रिसिएशन साथ में पड़ेगा। कहीं अब मैंने बोला फिर सेम रेट, तो अभी आप देखेंगे सर फर्नीचर का भी यहाँ पे दस परसेंट है और फैक्ट्री बिल्डिंग का भी दस परसेंट है, तो सर क्या इन दोनों का एक ब्लॉक बना दें, इन दोनों का क्या सर एक ही ब्लॉक बना दें? तो बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि मैंने जो कंडीशन लिखी है अगर आप ठीक से पढ़े तो मैंने लिखा सेम नेचर और सेम रेट, मतलब सेम नेचर बोले तो अगर दोनों बिल्डिंग ही है तो ही, दोनों अगर बिल्डिंग है, जैसे building number one, building number two, building number three. Sir नहीं समझा सर, सर देखो मैंने क्या किया, बिल्डिंग खरीदी मैंने एक आगरा में दो करोड़ रुपए की, सर मैंने फिर मथुरा में खरीदी तीन करोड़ रुपए की, फिर सर मैंने प्रयागराज में खरीदी बिल्डिंग चार करोड़ रुपए की। इस तरीके से हम बिल्डिंग खरीदते चले गए, बिल्डिंग खरीदते चले गए, उसके बाद हमने मुंबई में खरीद ली नाइन करोड़ की बिल्डिंग, ठीक ठीक है सर। तो सर ये दो करोड़, तीन करोड़, चार करोड़, नौ करोड़, ये जितनी भी बिल्डिंग है ये मेरी फैक्ट्री पर्पज के लिए हमने यूज किया। तो ये चार अलग अलग असेट है ना, दो तीन चार नौ, ये चार अलग अलग असेट है, लेकिन ये सेम है ना, बिल्डिंग है, सेम नेचर बिल्डिंग और सेम रेट। सर ये सारी की सारी टैक्स डेप्रिसिएशन दस परसेंट से जाएगी। तो अब इन बिल्डिंग्स का एक ब्लॉक बन जाता है और ये ब्लॉक के साथ डेप्रिसिएशन होगा। आगे की कहानी अगर आपको कुछ क्लियर नहीं हो रहा है तो क्वेश्चंस के साथ धीरे धीरे क्लियर होगा, सब कुछ एक साथ बता देंगे तो मैसअप कर जाएंगे आप लोग।
ठीक है, ठीक है सर, तो ये ब्लॉक के साथ डेप्रिसिएशन होता है सर। लेकिन एक और बात सर, ब्लॉक के साथ डेप्रिसिएशन होता है तो वही बात हमने पूछा हाउ, कैसे। देखो सर, मान लीजिए सर ये दो करोड़ वाली बिल्डिंग हम ट्वेल्व मंथ यूज की है सर, ये तीन करोड़ वाली जो बिल्डिंग है सर हम इसको एट मंथ के लिए ही यूज किए सर, चार करोड़ वाली बिल्डिंग है सर हम उसको दो मंथ के लिए यूज किए, और ये एक ये नाइन करोड़ वाली जो है बिल्डिंग इसको सर हम एक मंथ के लिए ही यूज किए हैं सर। तो अब डेप्रिसिएशन कैसे लगाएं सर, क्योंकि अभी आपने बोला है, क्या बोला है सर हमने कि सर ब्लॉक वाइज जाएंगे, असेट वाइज नहीं जाएंगे। सर एक साथ ले जाना भी तो यहाँ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि किसी को हम पूरा साल यूज किया तो किसी को केवल एक महीने ही यूज किए हैं। हम डेप्रिसिएशन कैसे लगाएं सर, हम डेप्रिसिएशन कैसे लगाएं सर? अब आप में से कुछ लोग सोचेंगे ना सर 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 हाँ सर डेप्रिसिएशन आप लगा रहे हो ना तो डे वाइज प्रोराटा करके लगा दो। ये भी नहीं होता है अपने इनकम टैक्स एक्ट में। अपने इनकम टैक्स एक्ट में रूल्स हैं जो ये सीधे बताते हैं भैया यहाँ पे असेट जो बारह महीने यूज हुई है, एक महीने यूज हुई है, उसको इस बेसिस पे नहीं करेंगे, हम एक जनरल सी चीज करेंगे और दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे इस बात को। जनरल सी चीज करेंगे, दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एक होगा कि अगर असेट लेस देन, असेट जो है वो लेस देन 180 डेज यूज हुई है, 180 दिन से कम यूज हुई है, या फिर असेट जो है वो 180 180 डेज और मोर यूज हुई होगी, या तो 180 दिन से कम यूज हुई होगी या तो 180 दिन या उससे ज्यादा यूज हुई होगी, दो ही बात हो सकती है। आपने चैप्टर टू में 182 डेज पढ़ा है, बार बार 182 डेज यहाँ पे नहीं, यहाँ पे 180 डेज ही लिखा है। ठीक, ठीक है सर। सर अगर एसेट 180 दिन से कम यूज हुई है, चाहे वो 179 डेज ही क्यों ना हो, 180 दिन लगभग छह महीना कह लीजिए, लगभग छह महीना, चाहे चार महीना यूज हुई हो, पांच महीना यूज हुई हो, या वन डे ओनली क्यों ना यूज हुई हो, इसके ऊपर हाफ रेट से डेप्रिसिएशन लगेगा सर, हाफ रेट से डेप्रिसिएशन लगेगा। अगेन आप कहेंगे अरे सर क्या समझा रहा हो, हाफ रेट का क्या मतलब है? अभी तक तो हमने हाफ रेट का कहीं कोई मतलब ही नहीं समझा था, हमने दस परसेंट समझा, पांच परसेंट समझा, चालीस परसेंट समझा, पंद्रह परसेंट समझा, दस परसेंट समझा, अभी नहीं आप क्या आप हाफ रेट लेके आ गए हो सर, ये क्या बेच रहे हो, मतलब क्या आप कर क्या रहे हो सर, क्या हाफ चावल हाफ भटूरे, मतलब हम लोग हाफ प्लेट सब्जी खरीद रहे हैं क्या? जी हाँ, यही हो रहा है। हाफ रेट कैसा, इसका हाफ रेट दस परसेंट डेप्रिसिएशन नॉर्मली जाता है तो यहाँ पे पांच परसेंट ही डेप्रिसिएशन जाएगा, पांच परसेंट डेप्रिसिएशन नॉर्मली जाता है तो यहाँ ढाई परसेंट ही जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने असेट को लेस देन 180 डेज यूज किया, आपने असेट को कम यूज किया तो डेप्रिसिएशन भी कम जाएगा। लेकिन अगर आपने असेट को 182, 180 डेज और मोर यूज कर लिया है तो फुल रेट से डेप्रिसिएशन जाता है, फुल रेट से डेप्रिसिएशन जाता है। मतलब दस परसेंट अगर लिखा है तो दस परसेंट पूरा मिलेगा, पांच परसेंट लिखा है तो पांच परसेंट पूरा डेप्रिसिएशन मिलेगा। क्वेश्चंस के साथ बातें बहुत ज्यादा क्लियर होंगी, अभी आपको परेशान होने की बात नहीं है। यहां तक की बात समझ में आई कि नहीं है आप ये बताओ अभी। सर यहां तक की बात समझ में आई, लेकिन डेप्रिसिएशन बहुत बड़ा है बाबू, बहुत बड़ा है। तो अभी अभी डेप्रिसिएशन में अभी आपको बहुत कुछ और जानना है। डेप्रिसिएशन में क्यों साफ नहीं लिखा रहा है आज यार, डेप्रिसिएशन में भी आपको बहुत कुछ जानना है, डेप्रिसिएशन में आपको बहुत कुछ जानना है। जो डेप्रिसिएशन का जो मैंने बोला ना आपसे, हम पार्ट टू भी जरा कुछ समझते हैं कि डेप्रिसिएशन में और भी क्या बातें बताई गई हैं सर। चलिए देखिए, डेप्रिसिएशन पहली बात तो ये हमारा एक बिजनेसमैन है, इसको मुस्कुराएं कि मुस्कुराता हुआ ही व्यापारी अच्छा लगता है, ठीक है सर। ये बिजनेसमैन है, ये सोचता है हम्म, हम डेप्रिसिएशन नहीं लेंगे, कहता है मुझे डेप्रिसिएशन नहीं चाहिए। लोग क्यों डेप्रिसिएशन नहीं लेते हैं वो हम आगे बताएंगे, पहली क्लास में आप सब कुछ नहीं सीख सकते। तो बाबूजी आपको डेप्रिसिएशन लेना पड़ेगा। सर क्या बात करते हो सर, लेना पड़ेगा? हाँ, इट्स नॉट रिकमेंडेटरी कि मन किया तो लो और मन किया मत लो, इट्स मैंडेटरी। भाई साहब आपको डेप्रिसिएशन लेना ही पड़ेगा, भले आपकी एसेट जो है पांच हजार रुपए की है, पंद्रह हजार रुपए की, इससे कोई मतलब नहीं है, आपको डेप्रिसिएशन लेना ही पड़ेगा। डेप्रिसिएशन लेना आपके लिए मैंडेटरी हो जाता है, ठीक है सर। डेप्रिसिएशन लेना मैंडेटरी हो जाता है। तो सर हमने ना, हमारे ना सर ना, हमने ना अपने ना अकाउंट्स में सर कुछ पढ़ा है डेप्रिसिएशन के बारे में। क्या पढ़ लिया था सर? डेप्रिसिएशन के बारे में पढ़ा था, एसएलएम भी होता है और डब्ल्यूडीवी भी होता है। तो सर हम ना अपने मन से, ये बिजनेसमैन सोचेगा कि हम एसएलएम ले लें, एसएलएम ले लें, अपने मन से सोचेगा हम डब्ल्यूडीवी ले लें। नहीं, यहाँ पे भी आपको रिस्ट्रिक्शन दी जाएगी। हमारे इनकम टैक्स एक्ट 1961 के अकॉर्डिंग एसएलएम केवल पावर यूनिट्स ले सकती हैं। सर पावर यूनिट्स मतलब सर, सर जो बिजली वाली यूनिट्स है, कहीं आप वो तो नहीं कहना चाह रहे? जी बिल्कुल सही, पावर यूनिट से मतलब मेरा उन्हीं यूनिट से है। सर पावर यूनिट्स को अगर आप इस तरीके से कहें कि जो यूनिट्स पावर जनरेशन में लगी होती हैं, पावर जनरेशन के अंदर आती हैं, या जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर आती हैं, पावर ट्रांसमिशन के अंदर आती हैं, उन्हीं यूनिट्स को ये power generation and distribution, power transmission, ये सब जो यूनिट्स होती हैं वही सिर्फ और सिर्फ एसएलएम ले सकती हैं, हैं ले सकती हैं, मतलब चाहे तो ले सकती हैं, वरना ये इन यूनिट्स के पास भी ऑप्शन ओपन है कि ये डब्ल्यूडीवी ले लें। मतलब पावर यूनिट्स चाहे तो एसएलएम ले, चाहे तो डब्ल्यूडीवी ले, बट पावर यूनिट को छोड़ के अदर जितनी भी बिजनेस एंटिटीज होती हैं उनको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ रिटन डाउन वैल्यू मेथड ही लेना पड़ता है डेप्रिसिएशन के लिए। Only and only and only written down value method ही लेना पड़ेगा। It's compulsory to take written down value method. Okay sir, चलिए हम ले लेते हैं। सर अब एक बात और बताइए, ये जो बिजनेस होता है ना, बिजनेस में डिफरेंट टाइप्स का होता है। सर डिफरेंट टाइप्स का मतलब सर, सर आपने देखा होगा कोई ट्रेडिंग का भी बिजनेस करता है, कोई रिटेलर होता है, तो कोई सर्विस प्रोवाइडर होता है, एंड सर कुछ लोग होते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं, मैन्युफैक्चरर्स होते हैं। हाँ सर, मैन्युफैक्चरर्स भी होते हैं। तो सर अभी हम बात करते हैं इन लोगों को तो डब्ल्यूडीवी पे डेप्रिसिएशन लग रहा है, लग रहा है, बट सर मैन्युफैक्चरर को कुछ स्पेशल भी मिलता है। है सर स्पेशल क्या मिल रहा है मैन्युफैक्चरर को स्पेशल? हम मेक इन इंडिया कंसेप्ट से लेके कोई भी कंसेप्ट देखो, हम मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करना चाहते हैं, इसलिए हमको मैन्युफैक्चरर को बेनिफिट देना पड़ेगा। हम मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करना चाहते हैं, इसलिए हमको मैन्युफैक्चरर को बेनिफिट देना पड़ेगा। और सर मैन्युफैक्चरर को कॉमर्स कॉमर्शियल टैक्सेस में अगर रिबेट मिल जाए ना तो इससे अच्छा क्या है। तो कॉमर्शियल टैक्स को कम करते हैं तो उसको बेनिफिट मिल गया, मतलब सर यहाँ पे हम इसको एडिशनल डेप्रिसिएशन भी देते हैं, एडिशनल डेप्रिसिएशन देते हैं। ये डेप्रिसिएशन तो इसको मिल ही रहा है, अगेन वर्ड सुनिए, ये डेप्रिसिएशन तो इसको मिल ही रहा है, इसके अलावा अगर आप मैन्युफैक्चरर है तो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन दे रहे हैं, कुछ ज्यादा का वादा कर दिया हमने यहाँ पे कि हम आपको कुछ ज्यादा देंगे, और इसकी फिक्स्ड परसेंटेज होती है ट्वेंटी परसेंट का आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है। नोटिफाइड बैकवर्ड एरिया एक आती है जहां पे डेप्रिसिएशन भी थोड़ा ज्यादा मिलता है, लेकिन इसके बारे में हम आपको क्वेश्चन में समझाएंगे, वरना बहुत ज्यादा हो जाएगा एक साथ अगर आपको ज्यादा बता दिया तो, ठीक है। अभी आप बस इतना जानिए कि जो एडिशनल डेप्रिसिएशन का फिक्स रेट होता है ट्वेंटी परसेंट, ये मैन्युफैक्चरर होए, मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर को कुछ एडिशनल दिया जाता है, ठीक है सर। सर हाँ सर, क्या ऑल असेट्स पे इसने ना अपने लिए ना अपने लिए ना सर एक गाड़ी भी खरीद ली, क्या उस पर भी मिल जाएगा? सर सर इसने ना अपने केबिन में एसी लगवा दिया, क्या उस पर मिल जाएगा? सर क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन ऑल असेट्स पे मिलेगा? हाँ, लेकिन एक्सक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग कुछ असेट्स को छोड़ के बाकी सारी असेट्स में मिलता है, या आप कहिए एक्सेप्ट these assets सारी असेट पे मिलता है। कुछ असेट्स पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा, और वो असेट्स कौन सी हैं सर? देखो ये तो मेरी स्पेस ही छोटी पड़ गई, हम्म, हम इसको यहाँ लिख के आते हैं। सर कौन सी असेट्स पे नहीं मिलेगा, या रुक जाओ, ये हम इसको यहीं पे लिख देते हैं, किन असेट्स पे एडिशनल डेप्रिसिएशन सर नहीं मिलेगा। सर कुछ बहुत छोटी छोटी असेट हैं, देखिए सर अगर इसने ना कोई second hand plant and machinery ले ली, सर इसने कोई second hand plant and machinery ले ली तो सर उस पे नहीं मिलेगा। Second hand plant and machinery पे सर एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता है। सेकंड हैंड, सेकंड चलो ठीक से लिख देते हैं, second hand plant and machinery पे सर एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। सर उसके बाद जैसे शिप एयरक्राफ्ट वगैरह जो होते हैं उसके ऊपर एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता है। सर अगर हमने कोई प्लांट एंड मशीनरी अपने ऑफिस में लगा दी तो हमको उस ऑफिस में लगाए हुए प्लांट एंड मशीनरी पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता है। एज लाइक अगर देखिए एक कंप्यूटर है, ठीक है, ये कंप्यूटर हमने लगा दिया, या फिर एक एयर कंडीशन है, ठीक है, एयर कंडीशनर ले लो, एयर कंडीशन है, इसको हमने अपने ऑफिस में लगाया हुआ है, ऑफिस में मस्त एसी लगा के हम सोते हैं, मजाक कर रहे हैं, हम सोते नहीं ऑफिस में, नालायक हूं, ठीक है, सोते हैं, तो क्या हमको एडिशनल डेप्रिसिएशन यहाँ पे भी मिल जाएगा? नहीं। अभी हमने कहा एक्सेप्ट, हमने क्या कहा, एक्सक्लूडिंग जो प्लांट एंड मशीनरी ऑफिस में लगते हैं उस पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता है। बट सर अगर यही कंप्यूटर अगर मेरी फैक्ट्री में लगता, फैक्ट्री में लगता समझ लीजिए कंप्यूटर के थ्रू प्रोडक्शन को मैनेज करने के लिए, या ये एसी मेरे फैक्ट्री में लगता कूलेंट की तरह काम करता, मेरे सर्वर्स को ठंडा रखने के लिए लगाना पड़ता, या किसी प्रोडक्ट की ड्यूरेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए कूलेंट्स लगाने पड़ते, एयर कंडीशन लगाने पड़ते, तो सर अगर यही चीजें मेरे फैक्ट्री में लगती ना सर, कहाँ लगती सर, फैक्ट्री में अगर लग जाती तो सर हमको इस पे एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाता सर। क्लियर है? क्लियर है सर। अब एक लास्ट बात सर आप बता दो, बोलो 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 बच्चों। सर हमने एक यहाँ पे एक रूल पढ़ा था ना सर, कौन सा, ये वाला रूल? हाँ सर ये वाला रूल। हमने सर एक रूल पढ़ा था कि अगर मेरी असेट्स जो है वो 180 डेज और मोर है तो फुल रेट से डेप्रिसिएशन मिलता है, और अगर 180 दिन से कम यूज हुई है तो हाफ रेट से डेप्रिसिएशन मिलता है। सर सेम चीज एडिशनल डेप्रिसिएशन के लिए भी है सर, सेम चीज, आइए यहाँ पे सेम चीज एडिशनल डेप्रिसिएशन के लिए भी है सर। एडिशनल डेप्रिसिएशन के लिए, हाँ एडिशनल डेप्रिसिएशन का रेट 20% फिक्स्ड है। नोटिफाइड बैकवर्ड एरिया के लिए क्या हो जाता है वो बाद में देखेंगे। तो सर अगर मान लीजिए कोई असेट हमने 180 दिन से ज्यादा यूज कर ली या 180 दिन या उससे ज्यादा यूज कर ली तो 20% का डायरेक्ट उसको डिडक्शन दे दो। एज लाइक मान लीजिए 100 करोड़ की एसेट थी, ठीक है, तो इस पे 15% तो डेप्रिसिएशन गया 15 करोड़ और एडिशनल डेप्रिसिएशन 20 करोड़ और चला गया। अब इसकी डब्ल्यूडीवी नेक्स्ट ईयर में पंद्रह पंद्रह दस सॉरी बीस दस तीस पांच पैंतीस घटने के बाद पैंसठ करोड़ अब इसकी डब्ल्यूडीवी आ गई। लेकिन सर अगर मान लीजिए ये जो है मेरी नवंबर में हमने परचेज की थी, नवंबर 2020 में परचेज की थी, ये जो असेट है मेरी sir less than 180 day use हुई, कितनी हुई सर, लेस देन 180 डेज अगर यूज हुई है, 180 डेज से कम यूज हुई है सर अब क्या करें? सबसे बड़ी बात तो यही आ जाती है सर, लेस देन 180 डेज यूज हुई है तो क्या करें? तो भैया सीधी बात नो बकवास, तो यहाँ पे हाफ रेट से डेप्रिसिएशन भी मिलता है, डेप्रिसिएशन भी हाफ रेट से मिलता है और एडिशनल डेप्रिसिएशन भी हाफ रेट से ही मिलेगा। मतलब यहाँ पे एक सरप्राइज अभी आपको थोड़ी देर बाद बताया जाएगा, सरप्राइज बाद में बताते हैं। मतलब सर अगर यहाँ पे मेरी 100 करोड़ की असेट थी तो उस पे हाफ रेट से पहले तो 7.5 करोड़ का ही हमको डेप्रिसिएशन जाएगा, मतलब 7.5% that is 15 divide by 2, उसके बाद एडिशनल डेप्रिसिएशन भी sir 20 divide by 2 that is 10% का जाएगा, 10 करोड़ का एडिशनल डेप्रिसिएशन जाएगा, और 10 7 17, साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह माइनस हंड्रेड that is यहाँ पे 82.5 करोड़ का सर मेरा डब्ल्यूडीवी आ जाता है। अभी आप समझते रहिएगा बात को। लेकिन सर सरप्राइज क्या है, ये जो मेरा एडिशनल डेप्रिसिएशन 10% बचा ना, क्योंकि हमको यहाँ पे 20% की जगह केवल 10% ही मिला, ये 10% नेक्स्ट ईयर में मिल जाता है, नेक्स्ट ईयर में 10% मिल जाता है। मतलब अगले साल जब हम जाएंगे तो यहाँ पे हम डब्ल्यूडीवी लिख देंगे 82.5 करोड़ माइनस एडिशनल डेप्रिसिएशन, क्योंकि एडिशनल डेप्रिसिएशन केवल साल में मतलब एक ही बार मिलता है, साल में एक बार नहीं, एक ही बार मिलता है। न्यू एसेट जब आप परचेज करते हैं तब केवल एक ही बार मिलता है, हर साल नहीं मिलता है। हर साल जो मिलता है वो होता है डेप्रिसिएशन, ये वाला हर साल जो मिलता है वो होता है डेप्रिसिएशन। और न्यू एसेट के मामले में क्या मिलता है, न्यू एसेट के मामले में केवल जिस साल परचेज किए उस साल मिलता है आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो जो 10% का एडिशनल डेप्रिसिएशन आपको इस साल नहीं मिल पाया क्योंकि आपने 180 दिन से कम यूज किया था, वो नेक्स्ट ईयर में 10 करोड़ का मिल जाता है। और फिर डेप्रिसिएशन यहाँ पे 15 करोड़ जाएगा ही जाएगा जो इस साल का होगा, क्योंकि 180 डेज से ज्यादा यूज हो गया है। बाबू अभी अभी तक सिर्फ हम डेप्रिसिएशन के बारे में पढ़े हैं और अभी भी पूरा नहीं पढ़ पाए हैं। डेप्रिसिएशन के बारे में पढ़े अभी भी पूरा नहीं पढ़ पाए हैं। ये क्वेश्चन भी हम करने जा रहे हैं एंड आपको एक रिकमेंडेशन होगी कि आज तो बस हम सोचो बस ये एक क्वेश्चन कराएंगे, लेकिन आप फिर से इसको दोबारा पढ़ लीजिएगा, बहुत ईजी चीज है, मैं आपको पहले ही ईजी करके सब पढ़ा रहा हूँ। आइए देखते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 1 कहता है mister X a proprietor engaged in manufacturing benefit manufacturing business furnish the following particulars. Opening WDV of plant and machinery on 1st April 2020 30 lakh का है। New plant and machinery purchased and put to use on 8th January 2020 20 lakh रुपए की है। सर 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 क्वेश्चन को पहले से पढ़ाना शुरू करो, जिस तरीके से हमारा फॉर्मेट था, आप पॉइंट्स निकालो क्वेश्चन पढ़ते ही। ओके चलो, okay. Mister X a proprietor engaged in manufacturing manufacturing manufacturing, sir manufacturing business आ गया, सर मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस आ गया, मतलब सर इनको तो एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिलता होगा। हाँ भाई हाँ, चलिए सर आगे देखते हैं। फर्निश द फॉलोइंग पर्टिकुलर्स, क्या क्या बताता है। Opening WDV of plant as on first April 2020 30 lakh रुपए का था, कोई बात नहीं sir. Opening WDV of plant था तो सर ये इस पे तो 15% की रेट से डेप्रिसिएशन लग जाएगा, यहाँ पे हम लिखते हैं डेप्रिसिएशन का रेट, ठीक है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन सर बताइए, new plant and machinery purchase and put to use on eighth June 2020 20 lakh रुपए की। सर एट्थ जून 2020 को परचेज किए हैं, इसका मतलब सर ये 180 डेज से ज्यादा यूज हुआ है, 180 डेज से ज्यादा यूज हुआ और ये न्यू है सर, न्यू है तो इस पे डेप्रिसिएशन भी मिलेगा और एडिशनल डेप्रिसिएशन। चलिए मैं यहाँ पे एडिशनल डेप्रिसिएशन लिखता हूँ सर, एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिलेगा। तो डेप्रिसिएशन का रेट तो सर 15% हो जाएगा और एडिशनल डेप्रिसिएशन का रेट क्या हो जाएगा 20%, क्योंकि 180 दिन से ज्यादा यूज हो गया 8 जनवरी। अगर आप कैलकुलेशन करें तो वो असेट जो 180 दिन से कम यूज होती है, लेस देन 180 डेज, तो अगर वो फोर्थ अक्टूबर से कुछ यूज हो रहा है ना तो 179 डेज आता है। आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, अक्टूबर के 26 दिन प्लस अक्टूबर प्लस नवंबर दिसंबर ऐसे करते जाएंगे तो 179 डेज आएगा। तो एट्थ जून फोर्थ अक्टूबर के पहले आता है, तो इट मींस यहाँ पे 180 डेज ही 180 डेज और मोर यूज हो गया, इसलिए फुल रेट से डेप्रिसिएशन भी और फुल रेट से एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिलेगा, ठीक है sir ji. New plant and machinery acquired and put to use on 8 lakh Fifth of December 2020 sir less than 180 days use हुआ है सर, लेस देन 180 डेज। तो सर पहली बात तो प्लांट एंड मशीनरी नया है और ये पुट टू यूज भी हो गया 15/12/2020 को, तो सर क्या यहाँ पे 15% के रेट से डेप्रिसिएशन दे दे? नहीं, यही तो आपको समझाना है। ये हाफ रेट से डेप्रिसिएशन जाएगा, 7.5% के रेट से डेप्रिसिएशन जाएगा और 10% के रेट से एडिशनल डेप्रिसिएशन जाएगा। Computer acquired and install office premises on two second of January 2021, 3 lakh रुपए का। सर इस पे भी हम डेप्रिसिएशन दे दें? हाँ, बट ये कंप्यूटर जो है ना, ये एक्वायर्ड और इंस्टॉल भी कर दिए हैं, ये 40% का रेट है और हाफ रेट से जाएगा तो 40% का हाफ कितना होता है, 20% का डेप्रिसिएशन मिलेगा। बट अगेन यहाँ पे ऑफिस प्रीमाइसेस लिखो बेटा, क्वेश्चन लिखिए आप, क्वेश्चन ऑफिस प्रीमाइसेस में यूज हुआ इसलिए एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। अगर ये फैक्ट्री में लगता तो एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाता, ऑफिस में लगा है इसलिए यहाँ डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। Compute the amount of depreciation and additional depreciation as per Income Tax Act 1961 for the assessment year 21-22. केवल हमें डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना है। Assume that all the asset were purchased by way of account pay check. ठीक है, अकाउंट पे चेक से परचेज किया तो डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। देखो केवल डेप्रिसिएशन पढ़ाना बहुत ईजी होता है, लेकिन अब क्वेश्चन के हिसाब से पढ़ाना देखो कितना टिपिकल होता है। अब आइए हम सॉल्व करके दिखाएं आपको क्या 5 मिनट के अंदर। सर देखो मैंने आपको क्या बताया कि जब भी आप ऐसा सॉल्व करोगे तो सबसे पहले डब्ल्यूडीवी लिख दो कितनी है, और ब्लॉक 15% वाला ब्लॉक आ गया यहाँ पे और आपके लिए 40% वाला ब्लॉक आ गया, इन दोनों ब्लॉक के लिए। तो सर इसके लिए ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आपकी 15% ब्लॉक वाली 30 लाख रुपए थी, तो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी 15% ब्लॉक वाली सर 30 लाख रुपए है, 30 लाख रुपए है, ठीक है। और 40% वाली की कोई भी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी नहीं है। उसके बाद सर न्यू प्लांट यहाँ पे 20 लाख रुपए का है जो आपने 8 जून को खरीदा, तो ऐड होता है यहाँ पे न्यू प्लांट 8 लाख रुपीस का जो आपने कब खरीदा है, सॉरी 20 लाख रुपए का है, 20 लाख रुपए का जो 8 जून को खरीदा है। सर 8 ऐड होता है ये 20 लाख रुपए का जो आपने 8 जून को खरीदा है, 20 लाख रुपए का सर ऐड होता है सर ये 20 लाख रुपए का जो आपने 8 जून को खरीदा है। तो अगर हम इस पे डेप्रिसिएशन निकालें, देखो हम यहीं पे कैलकुलेट कर रहे हैं आपको एक बार, हम आपको दिखाने के लिए यहीं पे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं। तो सर इस 50 लाख पे 15% का डेप्रिसिएशन जाएगा, आप बताओ, ये भी 180 दिन से ज्यादा यूज हुई है एसेट और ये भी 180 दिन से ज्यादा यूज हुई है, तो 50 लाख का एक सौ पचास लाख का 15% सर ये 7.5 लाख रुपए यहाँ पे आपका डेप्रिसिएशन चला गया। ब्लू इंक से जो हम लिखेंगे वो डेप्रिसिएशन लिखेंगे और एडिशनल डेप्रिसिएशन लिखेंगे। एडिशनल डेप्रिसिएशन सर केवल इस वाले पे मिलेगा, तो 2 लाख रुपए पे एडिशनल डेप्रिसिएशन, 2 लाख का 20% जाएगा सर चालीस, चार लाख रुपए, 4 लाख रुपए एडिशनल डेप्रिसिएशन, मैंने क्या बताया 20% जाएगा तो 4 लाख रुपए एडिशनल डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक है sir. New plant and machinery जो नई एक्वायर की हम एट 15 दिसंबर 2020 को सर अगेन जो हम एडिशन किया है 15 दिसंबर को, फिफ्टींथ दिसंबर को जो हमने परचेज किया, फिफ्टींथ दिसंबर वाली जो हमने परचेज किया वो 180 डेज से कम यूज हुई है। उस, उस वाली मशीनरी की कॉस्ट कितनी थी सर? उस वाली मशीनरी की कॉस्ट थी सर 8 लाख रुपए। तो सर इस 8 लाख रुपए पे, अब सर ये वाली जो मशीनरी है ना सर, ये 8 लाख रुपए की मशीनरी है, तो सर इस पे जब हम डेप्रिसिएशन निकाल रहे हैं, तो इस पे हम डेप्रिसिएशन निकाल रहे हैं तो सर इस पे मेरा हाफ रेट से डेप्रिसिएशन गया होगा, मतलब 7.5% का डेप्रिसिएशन गया होगा। तो 8 लाख का 7.5% अगर आप निकालते हैं तो आता है 8 लाख का 7.5% सर आता है 60,000 रुपीज का डेप्रिसिएशन। और सर इसका एडिशनल डेप्रिसिएशन भी तो निकालेंगे, इसका एडिशनल डेप्रिसिएशन निकालते हैं तो 8 लाख का 10% जाएगा, एडिशनल डेप्रिसिएशन 20% होता है बट यहाँ पे हाफ जाएगा, तो 80,000 रुपए सर आपका एडिशनल डेप्रिसिएशन हो गया। 80,000 रुपए सर आपका एडिशनल भी डेप्रिसिएशन हो गया। अब सर एक और मशीनरी बची है सर 3 लाख रुपए वाली मशीनरी जो कि मेरी ऑफिस में इस्तेमाल हुई थी, कंप्यूटर, जिसपे हमको कंप्यूटर पे 3 लाख रुपए वाली मशीनरी, लेकिन हम एक सॉरी सॉरी इसको ब्लैकिंग से लिखते हैं ना, तो कंप्यूटर का जो मेरा एडिशनल था, कंप्यूटर जो हमने परचेज किया वो सर हमने 3 लाख रुपए का परचेज किया, लेकिन ये कंप्यूटर हमने कहाँ लगाया, ऑफिस में लगाया और 180 डेज से कम यूज हुआ है। तो सर 180 डेज से कम यूज हुआ है तो इस पे सर डेप्रिसिएशन हाफ रेट से लगेगा। एक्चुअल में तो इस पे 40% डेप्रिसिएशन लगता है, हाफ रेट से लगेगा तो 20% के रेट से डेप्रिसिएशन लगेगा। तो इस पे डेप्रिसिएशन सर 3 लाख का 20% अगर आप निकालते हैं तो आएगा सर 3 लाख का 20% 60,000 रुपए का सर यहाँ डेप्रिसिएशन हो जाएगा। और एडिशनल डेप्रिसिएशन चार्ज यहाँ नहीं लगेगा क्योंकि ये मशीनरी जो कहाँ पे खर्चा हुई है, ये जो कंप्यूटर है मेरा ऑफिस में लगा था, इसलिए इस पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं लगेगा। क्लियर? यही इतना सा सॉल्यूशन है सर। देखिए कितना इजी सॉल्यूशन था जो हमने इतने में ही निकाल दिया। यहीं पे साइड में देखिए हम कैलकुलेशन करते गए थे, निकल गया था। चलिए ये पढ़ाते हैं आपको, आइए आपको एक बार पढ़ा भी दें। Computation of depreciation and additional depreciation for the assessment year 21-22, plant and machinery 15% वाला और 40% वाला। 15% वाला मतलब 50 लाख, 50 लाख कहां से आया बाबू? ये 30 और 20, कौन सा सर? देखो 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 रेड मार्कर, ये 30 और 20 जुड़ के इन्होंने 50 लाख किया है। इस 50 लाख पे 7.5 लाख रुपए डेप्रिसिएशन आ गया और 7.5% 60,000 रुपए किस पे, जो 8 लाख वाला था, और 20% 3 लाख वाले पे 60,000 रुपए डेप्रिसिएशन आ गया। इन्होंने एडिशनल डेप्रिसिएशन दिखाया, 20 लाख की जो मशीनरी खरीदी थी उस पर 20% के हिसाब से 4 लाख रुपए और 10% वाली जो मशीनरी थी 8 लाख पे 80,000 रुपए ये एडिशनल डेप्रिसिएशन आया। तो टोटल इस वाले ब्लॉक में डेप्रिसिएशन के बाद टोटल डेप्रिसिएशन कितना आया और यहाँ पे टोटल डेप्रिसिएशन कितना आया, 12,90,000 और 60,000 टोटल डेप्रिसिएशन आया। ये ये क्या है, बस एक तरीका है प्रेजेंट करने का आईसीआई के द्वारा। हमने आपको किसी और तरीके से प्रेजेंट करके दिखाया। अगर आप यहाँ पे टोटल डेप्रिसिएशन देखें, टोटल डेप्रिसिएशन बाबू यहाँ कैलकुलेट करो, 40% वाले ब्लॉक में कितना आ रहा है, ये 60,000 रुपए। 40% वाले ब्लॉक में कितना आ रहा है, 60,000 रुपए टोटल डेप्रिसिएशन। और यहाँ पे सात चार ग्यारह लाख पचास हजार, ग्यारह लाख ग्यारह लाख पचास हजार प्लस साठ हजार प्लस अस्सी हजार, दैट इज बारह लाख नब्बे हजार। कौन सा सर? ये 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 चारों अगर आपने सर जोड़ दिया तो सर आपका आता है बारह लाख नब्बे हजार रुपए डेप्रिसिएशन। ठीक, ठीक है सर, देखते हैं सर बारह लाख नब्बे हजार और साठ हजार। चलो अब सर अगर हमको इसका डब्ल्यू डी वी निकालना है ना नेक्स्ट ईयर का, तो सर कैसे निकालेंगे? तीस लाख प्लस बीस लाख प्लस आठ लाख, तो अंठावन लाख, फिफ्टी एट लाख जो डब्ल्यू डी वी था मेरा, फिफ्टी एट लाख डब्ल्यू डी वी नहीं कह सकते हम, चलो कह सकते हैं असेट की वैल्यू माइनस इसमें से डेप्रिसिएशन निकालते हैं हम बारह लाख नब्बे हजार रुपए, ये वाला बारह लाख नब्बे हजार रुपए, तो डब्ल्यू डी वी कितनी आ जाती है? Plus fifty eight lakh, that is आ जाता है forty five lakh one ten thousand rupees. और यहाँ पे डब्ल्यू डी वी कितनी आ जाएगी सर आफ्टर डेप्रिसिएशन, या आफ्टर डेप्रिसिएशन बोलना है तो तीन लाख में से साठ हजार माइनस कर दो आप, तीन लाख माइनस साठ हजार डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद दो लाख चालीस हजार रुपए सर डब्ल्यू डी वी आएगी। एक बार यहाँ की कैलकुलेशन हम चेक कर लेते हैं अभी। देखो अंठावन लाख और तीन लाख, ये डब्ल्यू डी वी तो दिया बट बिफोर डेप्रिसिएशन है, बिफोर डेप्रिसिएशन। ये प्रेजेंट करने का इनका तरीका है, बहुत अच्छा तरीका तो वैसे नहीं है यार ये। चलो आपको समझ में आ गया। देखो बारह लाख नब्बे हजार साठ हजार। अब देखिए computation written down value of plant and machinery इकतीस तीन दो हजार इक्कीस को रिटन डाउन वैल्यू कितनी थी, इकतीस तीन दो हजार इक्कीस को रिटन डाउन वैल्यू कितनी थी, बट ये बिफोर डेप्रिसिएशन की बात करेगा, अभी डेप्रिसिएशन अभी लगा नहीं है। तीन लाख रुपए की मशीनरी ओपनिंग थी, बीस लाख रुपए की हम असेट खरीद लिए हैं, आठ लाख की हम एक और असेट खरीदे, तीन लाख का कंप्यूटर खरीदे। रिटर्न डाउन वैल्यू इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, अभी डेप्रिसिएशन नहीं लिखा है, मतलब ये बिफोर डेप्रिसिएशन की वैल्यू पूछ रहा है। बिफोर डेप्रिसिएशन अंठावन लाख तीन लाख रुपए है, आप इग्नोर कर सकते हैं इस चाहे तो इस वर्किंग नोट को। दूसरा कहता है composition of plant and machinery included in WDV as per इकतीस तीन दो हजार बीस। तो भैया पचास लाख रुपए का तो ओपनिंग ही था, कैसे, सॉरी तीस लाख का तो ओपनिंग ही था, और बीस लाख रुपए वाला वो है जो एक सौ अस्सी दिन से ज्यादा यूज हुआ है, ताकि जिन्होंने ये क्यों बताया, ताकि ये बता पाए कि इस पे फुल रेट से डेप्रिसिएशन जाएगा। क्लियर? Yes sir. और put to land and machinery जो है ये आठ लाख रुपए वाली एक सौ अस्सी दिन से कम हो, क्यों इन्होंने बताया, ताकि हाफ रेट से डेप्रिसिएशन जाएगा ये बता पाए। यहाँ पे भी अंठावन लाख और तीन लाख, सेम उसी चीज को बाबू देखो देखो देखो, सेम इसी चीज को अंठावन लाख तीन और तीन लाख रुपए वाली चीज को इन्होंने बाइफर्केट किया है। यहाँ पे, यहाँ पे इन्होंने बाइफर्केट किया एक सौ अस्सी दिन से ज्यादा और लेस देन वन एट्टी डेज, ठीक है। इसमें बस बाइफर्केट करके दिखाया और कुछ नहीं किया। उसके बाद जो जो आपने किया है उन सबों का नोट्स इन्होंने यहाँ पे लिख दिया है, यही इतना ही सॉल्यूशन था। जैसे कि इन्होंने यहाँ पे ये बताया है कि पचास परसेंट का डेप्रिसिएशन रेट हो जाएगा जो एक सौ अस्सी दिन से कम यूज किए हैं, और बताया कि पंद्रह परसेंट वाली डेप्रिसिएशन, पंद्रह परसेंट का आधा कितना होता है, साढ़े सात परसेंट, चालीस परसेंट का आधा बीस परसेंट, चालीस परसेंट कंप्यूटर पे लगेगा एंड ऑल दैट। यहाँ पे ये वाली बात लिख दी। तीसरा इन्होंने बताया अस्सी हजार रुपए का एडिशनल डेप्रिसिएशन लगेगा आठ लाख वाले पे, क्योंकि क्यों, क्योंकि लगना तो चाहिए था सर बीस परसेंट, लेकिन लगेगा दस परसेंट क्योंकि वो एक सौ अस्सी दिन से कम यूज हुआ। और यहाँ पे एक जगह इन्होंने बताया होगा ऑफिस वाला, हाँ, However, additional depreciation shall not be allowed in respect of machinery and plant installed in office premises, residential accommodation or any guest house. इसमें एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता, इन्होंने यहाँ ये एक बात लिख दी। क्लियर?
Clear sir. Sir ये एक क्वेश्चन देखिए, ये एक क्वेश्चन समझाने के लिए पूरी एक शीट में मैंने आपको समझाया है, सिर्फ ये एक क्वेश्चन। तो इट मीन्स आप डेप्रिसिएशन को लाइटली नहीं लेंगे। डेप्रिसिएशन देखिए कितना बड़ा क्वेश्चन था, क्वेश्चन तो सिर्फ यहां से स्टार्ट होके यहीं तक था, सॉल्यूशन देखिए कहाँ गया, point two five, one, one point two five, two, लगभग वन पॉइंट, लगभग टू पेज में पूरा सॉल्यूशन गया है। और आपको एक बात बता दें बाबू, डेप्री ये पीजीबीपी में ना, पीजीबीपी चाहे फाइनल हो चाहे इंटर हो, मैं फाइनल में भी बता रहा हूँ बाबू, सोचो फाइनल, आप तो इंटर की क्लासेस कर रहे हो, फाइनल में भी बैठ के वो लोग चार चार दिन केवल और केवल और केवल डेप्रिसिएशन पढ़ते हैं, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आपको डेप्रिसिएशन पढ़ने में लगे कह रही यार डेप्रिसिएशन कितना छोटू टॉपिक होता है, इसको छोड़ो ना, इसमें क्या पढ़ना, बट रियल में बताए तो पीजीबीपी में सबसे हार्म यही पहुंचाएगा अगर आपने नहीं पढ़ा तो। इसको आपको मोस्ट फोकस रख के अपने अंदर पढ़ना पड़ेगा, जितना फोकस लगा के इसको पढ़ सकते हो पढ़ लो। मैं आज की क्लासेस सोचिए सिर्फ एक क्वेश्चन पे और एक बार डेप्रिसिएशन पढ़ाने में खत्म कर रहा हूं आज की पूरी क्लासेस, ताकि आप इस क्लास को एक दो बार और देख लीजिए और अच्छे से समझ लीजिए कि बाबू डेप्रिसिएशन को कैसे पढ़ा जाता है और डेप्रिसिएशन कैसे सॉल्व होता है। मैंने मोस्ट इजीएस्ट वे में आपको डेप्रिसिएशन के सॉल्व बताई है और आगे जब हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो मैं आपको और फास्ट डेप्रिसिएशन का कैलकुलेशन बताता जाऊंगा। Take care, bye bye and happy reading.